स्वागत है आप सभी का Omegastudy चैनल पर। और इस वीडियो में बात करेंगे आज हम लोग हिंदी के प्रश्न का, जो कि क्लास 10th के Matric बोर्ड से है। BIHAR BOARD परीक्षा 2020 17 फरवरी 2020 से लेने वाली है एग्जाम। यहाँ पर देखेंगे न्यू पैटर्न पर आधारित 60% ऑब्जेक्टिव, जिसमें वहाँ आपको पूरे 50 बना के आने हैं। सुपर 30 कैप्सूल कोर्स, जिसके तहत 30 दिनों का रखा गया था प्रोग्राम, जिसमें 29 दिनों का आज वीडियो है। तो जिन्होंने भी नहीं देखा है प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाए, चेक करें और अपनी तैयारी को एक नए स्तर तक पहुँचाएँ। और यहाँ देखेंगे हिंदी के पूरे 50 प्रश्न बनाने हैं वहाँ पर। तो आइए फटाफट स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। और ये रहा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर पहला यहाँ पर बोला है, भारतीय संविधान के निर्माता किन्हें कहा जाता है? Option A Mahatma Gandhi, B Rajendra Prasad, C Bhimrao Ambedkar या फिर डी जवाहरलाल नेहरू। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे option number C Bhimrao Ambedkar. Next question second number पूछा आप लोगों से, श्रम विभाजन और जाति प्रथा गद्य के कौन सी विद्या है? ऑप्शन ए कहानी, बी नाटक, सी निबंध या फिर डी आत्मकथा। बिल्कुल सही आंसर आप लोगों का ऑप्शन सी निबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3 पूछा आप लोगों से, विष के दांत के कहानीकार कौन थे, कौन है? Option A Gunakar Mule, B Amarkant, C Nalin Vilochan Sharma या फिर डी यतीन्द्र मिश्र। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का आ रहा है अमरकांत, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4। यहाँ पर पूछा है खोखा किस कहानी का पात्र है? ऑप्शन ए विष के दांत, बी बहादुर, सी मछली या फिर डी नाखून क्यों बढ़ते हैं। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए विष का दांत। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5 यहाँ पर पूछा आप लोगों से, मैक्स मुलर ने नया सिकंदर किसे कहा है? ऑप्शन ए विलियम जोन्स को, बी वारेन हेस्टिंग्स को, सी हर्क्स को या फिर डी युवा अंग्रेज अधिकारी को। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन ए विलियम जोन्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन 6 नंबर पूछा आप लोगों से यहाँ पर है, कौन सी भाषा का उसका साहित्य यूनान और रोम के संपूर्ण साहित्य से भी कहीं अधिक विशाल रहा है? Option A Sanskrit, B Hindi, C अंग्रेजी या फिर डी ग्रीक। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर Sanskrit. Next question, question number 7 पूछा आप लोगों से है, काट दीजिए वे चुपचाप दंड स्वीकार कर लेंगे, पर निर्लज्ज अपराधी की भांति फिर छूटते ही सेंध पर हाजिर। प्रस्तुत पंक्ति किस पाठ से ली गई है? ऑप्शन ए नागरी लिपि, बी परंपरा का मूल्यांकन, सी अभिन्यो या फिर डी नाखून क्यों बढ़ते हैं। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का ऑप्शन डी नाखून क्यों बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 पूछा आप लोगों से यहाँ पर है, मोहम्मद गजनवी के बाद किस शासक ने अपने सिक्कों पर नागरी लिपि खुदवाया है? Option A Mohammad Ghori, B Alauddin Khilji, C Sher Shah या फिर डी उपयुक्त सभी। बिल्कुल सही आंसर उपयुक्त सभी हो जाएगा। मोहम्मद गौरी, अलाउद्दीन खिलजी और शेरशाह सभी अपने सिक्कों पर नागरी लिपि खुदवाए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 9 नंबर लेखक के घर जब पहली बार आया था बहादुर तो क्या पहने हुआ था? ऑप्शन ए सफ़ेद नेकर, बी आधी बाह की सफ़ेद कमीज, सी भूरे रंग का पुराना जूता या फिर डी उपयुक्त सभी। बिल्कुल सही आंसर आप लोगों का सभी, उपयुक्त सभी पहने हुआ था, सफ़ेद नेकर, आधी बाह की सफ़ेद कमीज, भूरे रंग का पुराना जूता। नेक्स्ट क्वेश्चन दस नंबर पूछा आप लोगों से यहाँ पर है, बहादुर को लेखक के घर लेकर आया कौन था? ऑप्शन ए लेखक के मित्र, बी लेखक के बड़े भाई, सी लेखक के साले साहब या फिर डी इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का ऑप्शन सी लेखक के साले साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह पूछा आप लोगों से है, परंपरा का मूल्यांकन गद्य की कौन सी विद्या है? ऑप्शन ए कहानी, बी निबंध, सी नाटक या फिर डी जीवनी। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी निबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह पूछा यहाँ पर है, बारह नंबर क्वेश्चन में लखनऊ घराने के वंशज और सातवीं पीढ़ी के कलाकार इनमें से कौन है? Option A Bismillah Khan, B Pandit Birju Maharaj, C Lachhu Maharaj या फिर डी सुखदेव महाराज। बिल्कुल सही आंसर आप लोगों का option B Pandit Birju Maharaj. Next question तेरह नंबर पूछा आप लोगों से यहाँ पर, अविन्यो दक्षिण फ्रांस के रोन नदी के किनारे बसा कौन सा शहर है? ऑप्शन ए नया, बी आधुनिक, सी पुराना या फिर डी विकसित शहर। बिल्कुल सही आंसर कीजिए, सभी का सही ऑप्शन सी पुराना शहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह, परिवार के किस सदस्य में मछली जैसी समानता दिखाई पड़ती है? Option A Santu, B Bhaggu, C लेखक या फिर डी दीदी। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी दीदी। जिस तरह से मछली तड़प रही थी, दीदी भी बेड पर तड़प रही थी मार खाने के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पंद्रह, घर में मछली कौन खाता है? ऑप्शन ए लेखक, बी पिताजी, सी दीदी या फिर डी भग्गू। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी पिताजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह, नौबत खाने में इबादत के रचनाकार कौन है? Option A Amarkant, B Pandit Birju Maharaj, C Yatindra Mishra या फिर डी गुणाकर मूले। गुजाकर नहीं होगा, गुणाकर मूले। बताइएगा सही आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही आंसर आप लोग का ऑप्शन सी यहाँ पर Yatindra Mishra. Next question, question number सत्रह पूछा आप लोगों से, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां को मिला है? Option A Bharat Ratna, B Sangeet Natak Akademi पुरस्कार, सी पद्म विभूषण या फिर डी उपयुक्त सभी। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन अठारह नंबर पूछा आप लोगों से यहाँ पर है, अंग्रेजों के खिलाफ अहिंसा का पहला प्रयोग गांधी जी कहाँ किए थे? Option A London, B Japan, C दक्षिण अफ्रीका या फिर डी अमेरिका। सभी का आंसर सही है ऑप्शन सी दक्षिण Africa. Next question, question number उन्नीस, नानक की दृष्टि में ब्रह्म का निवास कहाँ है? ऑप्शन ए मंदिरों में, बी मस्जिदों में, सी कर्मकांड में या फिर डी सच्चे हृदय में। बिल्कुल सही आंसर आप लोगों का ऑप्शन डी सच्चे हृदय में। नेक्स्ट क्वेश्चन बीस नंबर, इन मुसलमान हरिजनों पै कोटिन हिंदू वारिये किस कवि के लिए कहा गया है? Option A Kabirdas, B Malik Mohammad Jaisi, C Rahim या फिर डी रस खान। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का ऑप्शन डी यहाँ पर Ras Khan. Next question, question number इक्कीस यहाँ पर पूछा आप लोगों से है, अति सूधो स्नेह को मारन है कविता किनकी है? Option A Raskhan, B Ghananand, C Bharatendu या फिर डी प्रेमघन। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का ऑप्शन बी यहाँ पर घनानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन बाईस नंबर, स्वदेशी कविता में कवि को भारत में अब क्या दिखाई नहीं पड़ता? ऑप्शन ए भारतीयता, बी सदाचारिता, सी मानवता या फिर डी स्वतंत्रता। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का ऑप्शन ए भारतीयता। नेक्स्ट क्वेश्चन तेईस नंबर पूछा है, भारत माता किनकी रचना है? Option A Ramdhari Singh Dinkar, B Jaishankar Prasad, C Sumitra Nandan Pant या फिर डी प्रेमधन। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का ऑप्शन सी यहाँ पर सुमित्रा नंदन पंत। क्वेश्चन नंबर चौबीस पूछा आप लोगों से है, किस रचना के लिए दिनकर को साहित्य अकादमी मिला था? Option A Rashmirathi, B Sanskrit के चार अध्याय, सी दुंकार या फिर डी अर्धनारीश्वर। तो बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी है, संस्कृत के चार अध्याय। नेक्स्ट क्वेश्चन पच्चीस, अज्ञेय किस काल के प्रमुख कवि है? ऑप्शन ए आदिकाल, बी भक्ति काल, सी रीति काल या फिर डी आधुनिक काल। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी रीति काल, सॉरी आधुनिक काल। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे छब्बीस पूछा आप लोगों से है, एक वृक्ष की हत्या के कवि कौन है? Option A Kunwar Narayan, B Virendra Dangwal, C Anamika या फिर डी जीवनानंद दास। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का option A Kunwar Narayan. Next question सत्ताईस, मेरी नींद के दौरान कुछ डैश बढ़ गए पीर। ऑप्शन ए अधिकांश, सॉरी अधिक, बी इंच, सी वृक्ष या फिर डी सेंटीमीटर। पेड़ बढ़ा था कितना ये पूछा गया है। बिल्कुल सही आंसर कीजिए ऑप्शन बी कुछ इंच बढ़ गए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे अट्ठाईस पूछा आप लोगों से है, कवित्री अनामिका के अनिम अनामिका को कौन सा पुरस्कार मिला? ऑप्शन ए राष्ट्रभाषा परिषद पुरस्कार, बी भारत भूषण अग्रवाल, सी गिरजा कुमार माथुर पुरस्कार या फिर डी उपयुक्त सभी। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं उनतीस पूछा आप लोगों से है, कविता लौट कर आऊंगा फिर में कभी कहाँ लौट कर आने की लालसा व्यक्त करते हैं? Option A Bihar, B Bengal, C Jharkhand या फिर डी उड़ीसा। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी बंगाल में आने की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तीस नंबर, मेरे बिना तुम प्रभु के रचनाकार हैं। Option A Jibanananda Das, B Rainer Maria Rilke, C Kunwar Narayan या फिर सी डी बीरेन डंगवाल। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे option B Rainer Maria Rilke. Next question इकतीस पूछा आप लोगों से यहाँ पर है, मगम्मा किस कहानी की पात्र हैं? ऑप्शन ए दही वाली मगम्मा, बी ढहते विश्वास, सी माँ या फिर डी धरती कब तक घूमेगी। सभी का आंसर सही आ रहा है ऑप्शन ए दही वाली मगम्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बत्तीस, लक्ष्मी किसके घर काम करती थी? ऑप्शन ए जमींदार साहब, बी नवाब साहब, सी तहसीलदार साहब या फिर डी इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी यहाँ पर तहसीलदार साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैंतीस पूछा है, माँ शीर्षक कहानी के रचनाकार कौन है? Option A Srinivas, B Satkauri Hota, C Ishwar Petlikar या फिर डी सुजाता। बिल्कुल सही answer option C Ishwar Petlikar. Next question यहाँ पे चौंतीस पूछा है, बड़े डॉक्टर ने पप्पाती को कौन सी बीमारी बताई? Option A malaria, B meningitis, C typhoid या फिर डी इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल सही answer option B meningitis. Next question पैंतीस पूछा है, धरती कब तक घूमेगी कहानी के लेखक कौन है? Option A Srinivas, B Sujata, C Ishwar Petlikar या फिर डी सावरदैया। बिल्कुल सही answer option D Savardaiya. Next question छत्तीस पूछा है, वर्णों के समूह को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए पद, बी शब्द, सी वर्णमाला या फिर डी संधि। तो ये ग्रामर सेक्शन से है, बताइएगा क्या होगा आंसर। बिल्कुल सही सभी का, वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सैंतीस, सफल का भाववाचक संज्ञा क्या होगा? ऑप्शन ए सफली, बी विफलता, सी सफलता या फिर डी इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी सफलता। नेक्स्ट क्वेश्चन अड़तीस पूछा आप लोगों से है, संज्ञाओं अथवा नामों के बदले जिन शब्दों का प्रयोग होता है उन्हें क्या कहते हैं? ऑप्शन ए कारक, बी सर्वनाम, सी समास या फिर डी विशेषण। सभी का आंसर सही यहाँ पे ऑप्शन बी सर्वनाम। संज्ञा के बदले जो शब्द का उपयोग करते हैं उसे बोलते हैं हम लोग सर्वनाम। क्वेश्चन नंबर उनचालीस पूछा है, जिस शब्द से संज्ञा अथवा सर्वनाम के गुण दोष रंग रूप अवस्था स्थिति का बोध होता है उसे कौन सा विशेषण कहते हैं? ऑप्शन ए गुणवाचक, बी संख्यावाचक, सी परिमाणवाचक या फिर डी सर्वनामिक विशेषण। बताइएगा सही आंसर क्या होगा। बिल्कुल सही यहाँ पे ऑप्शन ए गुणवाचक, रंग रूप अवस्था स्थिति को गुण बोलते हैं इसलिए गुणवाचक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे चालीस पूछा गया है संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से वाक्य के अन्य शब्दों के साथ उसका संबंध सूचित होता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए क्रिया, बी कारक, सी विशेषण या फिर डी क्रिया विशेषण। बिल्कुल सही आंसर सभी का ऑप्शन बी कारक। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे इकतालीस पूछा आप लोगों से है, बनावट या रचना की दृष्टि से शब्द कितने भेद होते हैं? शब्द के कितने भेद होते हैं ये बताना है। ऑप्शन ए दो, बी तीन, सी चार या फिर डी पाँच। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन बयालीस पूछा आप लोगों से यहाँ पर है, उस शब्दांश को क्या कहते हैं जो किसी शब्द के पहले जुड़कर शब्द या अन्य विशेष अर्थ प्रकट करता है? बिल्कुल सही आंसर करना है। ऑप्शन देखिए ये रहा, बताइएगा उपसर्ग, प्रत्यय, अव्यय या फिर डी विशेषण। बिल्कुल सही आंसर बताइए सभी का सही यहाँ पे ऑप्शन ए उपसर्ग। पहले लगेगा तो क्या बोलेंगे उसको? उपसर्ग बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे तैंतालीस। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा आप लोगों से, स्त्री का पर्यायवाची शब्द नहीं है। ऑप्शन ए नारी, बी वनिता, सी महिला या फिर डी वसुधा। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का यहाँ पे ऑप्शन डी वसुधा। वसुधा नारी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे चौवालीस, सार्वजनिक का विपरीतार्थक शब्द बताना है। ऑप्शन ए व्यक्तिगत, बी पारिवारिक, सी सामूहिक या फिर डी सामाजिक। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए सभी का सही है, व्यक्तिगत। नेक्स्ट क्वेश्चन पैंतालीस नंबर पूछा यहाँ पर है, चले न आवे त आंगन टेर, आंगनवा टेर, लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? ऑप्शन ए चलने की कला नहीं आना, बी अपनी गलती दूसरों पर इल्जाम, सी गलती किसी की दंड किसी को, या फिर डी इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल सही आंसर आप लोग का ऑप्शन बी अपनी गलती दूसरों पर इल्जाम लगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे छियालीस, उद्योग का संधि विच्छेद बताना है कौन सा होगा? देख के बताइए क्या होगा। बिल्कुल सही यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा, उत्जोड़ योग उद्योग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे सैंतालीस पूछा आप लोगों से है, दो या दो से अधिक पदों के मेल से बने बने पद को क्या कहते हैं ये बताइए। ऑप्शन ए संधि, बी समास, सी उपसर्ग या फिर डी प्रत्यय। बिल्कुल सही आंसर आप सभी का ऑप्शन बी समास। प्रश्न संख्या अड़तालीस पूछा आप लोगों से है, पर्वत की कन्या के लिए एक शब्द कौन सा होगा? Option A Parvati, B Saraswati, C Lakshmi या फिर डी काली। तो बिल्कुल सही आंसर यहाँ ऑप्शन ए हो जाएगा पार्वती। नेक्स्ट क्वेश्चन उनचास पूछा आप लोगों से, निम्नलिखित वाक्यों में कौन सा वाक्य शुद्ध है? देख के बताइएगा कौन सा वाक्य शुद्ध है।
बिल्कुल यहाँ पे ऑप्शन डी आंसर सही है सभी का। यहाँ गाय का शुद्ध घी मिलता है, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पचास नंबर और आप लोगों से पूछा गया क्वेश्चन है, क्रिया के जिस रूप से समय का बोध होता है उसे कौन सा क्या कहते हैं, मतलब क्या बोलते हैं? क्रिया के जिस रूप से समय का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए सर्वनाम, बी समास, सी काल या फिर डी विशेषण। सभी का आंसर सही है, उसको काल बोलते हैं हम लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इक्यावन नंबर, यह है क्वेश्चन नंबर इक्यावन और पूछा यहाँ पर है मुट्ठी गर्म करना, इस मुहावरे का अर्थ बताना है सही सही। ऑप्शन ए रिश्वत देना, बी हाथ रोकना, सी घूसा मारना या फिर डी हाथ मिलाना। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए रिश्वत देना, मुट्ठी गर्म करने का अर्थ हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन बावन, परीक्षा का संधि विच्छेद क्या होगा? देख के बताइए क्या होगा। आप लोग देने वाले हैं परीक्षा सत्रह फरवरी 2020 से। तो जो भी लोग चैनल पर नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर जरूर कीजिएगा। ये रहा क्वेश्चन बावन, बताइएगा इसका सही आंसर क्या होगा। ऑप्शन डी सभी का सही यहाँ पे परिजोड़ इच्छा, दूसरों की इच्छा को बोलते हैं हम लोग परीक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे तिरपन, राजपुत्र में कौन सा समास है? ऑप्शन ए तत्पुरुष, बी कर्मधारय, सी बहुव्रीहि या फिर डी अव्ययीभाव समास। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन ए तत्पुरुष समास। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे चौवन, दही का स्त्रीलिंग बताना है क्या होगा? सॉरी, दही कौन सा लिंग है ये बताना है, स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग है, उभयलिंग है या इनमें से कोई नहीं है। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए पुल्लिंग होगा, स्त्रीलिंग नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पचपन, शुद्ध शब्द चुनकर बताना है कौन सा होगा। देख लीजिए पुण्य पुण्य सब पुण्य ही लिखा हुआ है, सही आंसर बताइए क्या होगा। ऑप्शन सी बिल्कुल सही आप लोगों का पुण्य। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे छप्पन, अशुद्ध वाक्य को चुनना है, देख के चुन के बताइए कौन सा होगा। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मैं नावों पर सवार था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे संतावन और पूछा गया निर्जन में कौन सा उपसर्ग है, देख के बताइए कौन सा उपसर्ग सही होगा। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी होगा, निर। नेक्स्ट क्वेश्चन अंठावन, संज्ञा और विशेषण के अंत में लगने वाले प्रत्यय को कौन सा प्रत्यय बोलते हैं? कृत प्रत्यय, तद्धित, अव्यय या फिर इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी होगा, तद्धित प्रत्यय बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन उनसठ, संधि को तोड़ने की क्रिया को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए विग्रह, बी विच्छेद, सी अलगाव या फिर डी इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल सही आंसर आप लोगों का ऑप्शन बी विच्छेद। और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन और यहाँ पर पूछा गया आप लोगों से साठवां नंबर प्रश्न, जिस समास का पहला पद अव्यय होता है उसे कौन सा समास कहते हैं? ऑप्शन ए द्वंद्व, बी द्विगु, सी अव्ययीभाव या फिर डी तत्पुरुष। बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी अव्ययीभाव समास कहते हैं। और जैसा कि आप जानते हैं लास्ट में पूछा जाता है आपसे एक प्रश्न जिसका जवाब देना होता है आप लोगों को कमेंट बॉक्स में। जिन्होंने भी इससे पहले दिया है उनको बहुत बहुत बधाई। और ये रहा आज का सवाल, देना है आपको जवाब।
और आज का प्रश्न ये है, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का जन्म कहाँ हुआ था? Option A Baddarghat Patna, B Dumraon Bihar, C Kashi Uttar Pradesh या फिर डी बलिया उत्तर प्रदेश। तो जिन्हें भी इसका आंसर पता है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए और बताएं कि कौन सा आंसर सही होगा। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for all Omega watching, bye bye, take care. आपका एग्जाम बहुत बहुत अच्छा हो और आप लोग बहुत अच्छे मार्क्स से पास हों।